नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं। यूक्रेन और रूस में जो युद्ध है उसका आज नौवां दिन है और पूरी दुनिया की निगाह यूक्रेन के Zaporizhzhia Nuclear Plant पर टिकी हुई है, क्योंकि रूसी सेना के हमले के बाद इस न्यूक्लियर प्लांट में आग लगी है। और जैसे जैसे धुएं के साथ ये खबर बाहर निकली, भगदड़ पूरी दुनिया में मच गई है। और इसी के साथ एक और हादसा भी याद आता है, उन्नीस सौ छियासी का चेरनोबिल का हादसा। रूस की सेना यूक्रेन की ज़मीन को बारूद से बर्बाद करने पे तुली हुई है, उसको पूरी तरह से मलियामेट करने में तुली हुई है। लेकिन लेकिन अब इस बारूद में लगी आग का असर, उसकी तपिश समूचे यूरोप को डरा रही है, डराने लगी है, क्योंकि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है रूसी सेना को यूक्रेन के भीतर जबरदस्त लोहा लेना पड़ रहा है। उसके बाद की बात जो आशंका है अब और भी ज़्यादा बढ़ गई है कि कहीं यूरोप को इसकी कीमत ना चुकानी पड़ जाए। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यूरोप में कल शाम से काफ़ी डर का माहौल है और उसके डरने की वजह Zaporizhzhia Nuclear Plant है, क्योंकि इस प्लांट में गुरुवार को रूसी सेना ने हमला किया। इस प्लांट के पास हुई गोलाबारी की वजह से प्लांट में आग लग जाती है और कहते हैं कि बारूद में जब आग लगती है तो उसकी तपिश जो है अकेले उसी जगह तक सीमित नहीं होती, बल्कि जहाँ तक बारूद बिखरा होता है आग उससे भी काफ़ी आगे तक चलती है। और ऐसा ही कुछ अब यूक्रेन की बदौलत यूरोप में दिखने की आशंका बढ़ती जा रही है। जैसे ही यूक्रेन के Zaporizhzhia Nuclear Plant में रूसी सेना के कब्जे की खबर और उसमें आग लगने की भनक यूरोप को मिली, पूरे यूरोप में इस बात से सनसनी सी दौड़ गई है, क्योंकि हर किसी को एक झटके में उन्नीस सौ छियासी के चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट में हुआ हादसा याद आता है। अमेरिका से लेकर के यूरोप तक के तमाम देशों में हलचल अचानक से तेज हो गई है। तमाम राजनेताओं से लेकर के डिप्लोमेट तक फोन पे बात कर रहे हैं, क्योंकि न्यूक्लियर प्लांट के रेडिएशन फैलने की आशंका से पहले ही दुनिया में काफ़ी घबराहट फैली हुई है। तो दोस्तों, ये कंटेंट आपको कैसा लगा, आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। आपकी राय का मुझे इंतज़ार रहेगा। फिर मिलती हूँ आपसे किसी और खबर के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।